Hello everyone and welcome back to my YouTube channel तो दोस्तों आज का वीडियो Moneysharer application के उपर होने वाला है जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैंने एक हफ्ते पहले उसके उपर एक वीडियो बनाया था कि आप लोगों को उसे आपको यूज नहीं करना है और नहीं किसी को शेर करना है अगर आपको कोई शेर करता है तो नहीं उसमें आपको यूज करना है और नहीं उसके अंदर आपको कोई bank account details देना है तो गाइस उस वीडियो पर बहुत सारे व्यूज है बहुत सारे लोगों ने देखा और लाइक भी किया है लेकिन कुछ लोग उस पर comment करें कि इंफोर्मेशन गलत है फैंज पहले रिसेर्च करकर वीडियो पनो और कोई बोHHHH रहे हैं कि मैंने इतना पैसा अर्म किया इस मैंगी तो गैस अगर कि अगर आप लोग सच में इतना पैसा उर्ण कर रहे तो उसका एक मने यह ब्ड्रॉल प्रूफ बताइए न हमको मनी चुर्पाइए कि मनिसेर के मड़े के संदर से मप्लीचेशन पर पैस arguing वो ब्ट्रॉक करने के बाद चैब आपके दर आके मिला जाता है ऑप में जमा हो जाता है उस और मनीशेर में जो आप चाहिए ऐस उस fan का withdrawal amount और bank statement में जो आपके जमा होने के बाद आता है वो amount में मैच होना चाहिए और date मैच होना चाहिए तब मालूम होगा के यह सही प्रूफ है उस application का तो ऐसा proof लिए बनाए कि आपको withdrawal date और statement and match हो और amount match हो ठीक है यह statement मत बताए कि money share application में आपने वहां पे withdraw क्या इतना amount डाल करके देखो मैंने विड्राव कर लिया वो विड्राव प्रूफ नहीं हुआ विड्राव महां से हो जाएगा बैंक में नहीं आता है बैंक में आने के बाद तब बताए हमको कि हमने इतना पैसा और इतना amount विड्राव कर लिया है अगर आप withdrawal प्रूफ वीडियो ब मैं उसको भी डिलेट कर दूँना है